दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगल को वर्चुअल कार्यक्रम में Eastern Dedicated Freight Corridor के प्रयागराज स्थित परिचालन नियंत्रण केंद्र का उद्घाटन किया। उन्होंने न्यू खुर्जा और कानपुर के भाऊपुर के बीच मालगाड़ियों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इसी के साथ इन दोनों स्टेशनों के बीच 351 किलोमीटर तक मालगाड़ियों के नियमित संचालन का रास्ता साफ हो गया है। इससे यात्री ट्रेनों और मालगाड़ियों की रफ्तार तो बढ़ेगी ही, उद्योगों को भी गति मिलेगी तथा नए अवसर खुलेंगे। यहां सूबेदारगंज स्थित कंट्रोल सेंटर परिसर में समारोह का सजीव प्रसारण किया गया। प्रधानमंत्री के साथ यहां सांसद केसरी देवी पटेल तथा अन्य जनप्रतिनिधियों एवं अफसरों ने भी मालगाड़ी को हरी झंडी दिखाई। साथ ही कंट्रोल सेंटर के उद्घाटन समारोह का हिस्सा बने अपने संबोधन में प्रधानमंत्री ने कंट्रोल सेंटर की खूबियां बताईं।
साथियों, बीते 6 साल से भारतीय रेल को नए भारत की आकांक्षाओं और आत्मनिर्भर भारत की अपेक्षाओं के अनुरूप ढालने का प्रयास किया जा रहा है।
उन्होंने कहा कि आधुनिक सुविधाओं से लैस एशिया का ये सबसे बड़ा कंट्रोल सेंटर नए एवं आत्मनिर्भर भारत का प्रतीक है। इसका निर्माण भारतीयों ने स्वदेशी उपकरणों से किया है। वहीं डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर को उन्होंने औद्योगिक विकास की लाइफलाइन बताया। रेलवे के अफसरों ने बताया कि डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर मालगाड़ियों के लिए अलग ट्रैक है। सभी मालगाड़ी की औसत गति 25 किलोमीटर प्रति घंटा है। कॉरिडोर के चालू होने के बाद गति 3 गुना हो जाएगी। इसके अलावा मालगाड़ी की वजह से यात्री ट्रेनों को भी नहीं रोकना होगा, इससे उनकी गति भी बढ़ेगी। उन्होंने कंट्रोल सेंटर तथा कॉरिडोर की अन्य उपयोगिताओं पर भी विस्तार से प्रकाश डाला। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। आप अपना प्यार और सहयोग यूं ही बनाए रखें। धन्यवाद।